हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो अभी है मॉर्निंग का टाइम, तो सबको गुड मॉर्निंग। और ये बन गई है मॉर्निंग की चाय, तो आप लोग भी आ जाओ हमारे साथ चाय पीने के लिए। और गाइस थोड़ी सी चाय मैंने ज़्यादा बनाई है क्योंकि भाई लोग आए हुए हैं तो उनके लिए, लेकिन अभी ये आए नहीं है घर पे, तो इसी वजह से वो चाय मैंने नहीं छानी है। और यहाँ बंद गोभी कट कर रही हूँ और आलू मैंने उबाल लिया है। मैंने आलू पहले ही चढ़ा दिया था गैस पे, तो वो उबल चुका है। और यहाँ मैं चॉपर से कट कर रही हूँ बंद गोभी को। मैं अक्सर जो बंद गोभी है ना, इसको चॉपर में ही कट कर लेती हूँ क्योंकि बहुत अच्छा कट हो जाता है इससे। तो यहाँ पे देख सकते हो आपकी बहुत ही अच्छे से कट गया है। और इसी तरह से मैं काट लेती हूँ क्योंकि जब चाकू से काटो ना तो थोड़ा बड़ा बड़ा कटता है। और ये भाई आ गया है तो वो कट कर रहा है, उसको बड़ा शौक लग रहा था कि लाओ मैं कट करता हूँ। तो इसने ना थोड़ा ज़्यादा ही महीन कर दिया है। मैं आप लोग को भी दिखाऊंगी और भाई को भी दिखा रही हूँ, देखो तुमने कितना छोटा छोटा कट कर दिया है। तो चॉपर में जितना भी चाहो आप छोटा कट कर सकते हो, तो ये बड़ा अच्छा है। और बस बंद गोभी कट चुकी है और यहाँ मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई। तो इसमें अब मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल और ये जब गर्म हो जाएगा इसमें डालूंगी जीरा। तो ऑयल जो है वो गर्म हो चुका है, तो यहाँ मैंने डाल दिया है जीरा। और सब्जी बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाऊंगी, सूखी सब्जी बनाऊंगी मैं, क्योंकि मेरे यहाँ बंद गोभी की सब्जी जो है वो रसेदार कोई भी नहीं खाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि बंद गोभी कितने अच्छे से कटी हुई है। तो बस इसको अच्छे से भून लेना है, गोल्डन ब्राउन में कर लूँगी। और उसके बाद आलू वगैरह जो है वो मैंने छील के कट करके रख लिया है। तो ये देखिए यहाँ पे बंद गोभी जो है वो भून चुका है और यहाँ मैंने ऐड कर दिया है आलू। अब इसको थोड़ी देर भूनूंगी, इसमें पहले टमाटर डाल देती हूँ ताकि टमाटर भी गल जाएगा। और बस उसके बाद बेसिक से मसाले डाल दूंगी और ये सूखी सब्जी जो है वो रेडी हो जाएगी। तो बस यहाँ पे मसाले ऐड कर रही हूँ। मसालों में मैं वही धनिया पाउडर, मिर्चा पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और सब्जी मसाला डाल रही हूँ। सिंपल सा ही सब कुछ डाला है मैंने। और यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है। बस अब इनको मिक्स कर लेना है। और इसको ना मैं बिना पानी के बनाती हूँ, पानी वगैरह नहीं डालती इस सब्जी में क्योंकि सूखी सब्जी बना रही हूँ। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसको कुछ देर ढक दूंगी क्योंकि जो बंधा है वो भी पका है और आलू भी। तो जब तक ये सब्जी बन रही है तब तक मैं यहाँ पे पराठे बना रही हूँ। आटा वगैरह मैंने पहले ही लगा दिया था क्योंकि अगर आटा आप पहले लगा देते हो तो आटा क्या होता है मुलायम हो जाता है और रोटी पराठे आपके बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो बस पराठे बनाऊंगी, उसके बाद हस्बैंड ऑफिस चले जाएंगे। और एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना भूल गई कि भाई क्यों आए हैं। तो मेरे घर में ना गाड़ी ली गई है, तो ये खुशी तो आप लोग के साथ शेयर करना बनता है। तो वही यहाँ पे काफ़ी बड़ा ग्राउंड है, तो वहीं पे वो लोग चलाने के लिए आए हैं। वो लोग अब सीख रहे हैं, क्योंकि नई नई चीज़ जब आती है ना आपके घर में तो बड़ा एक्साइटमेंट होता है कि इसको सीखना है या चलाना है। तो बस वो लोग अभी बस वही गाड़ी सीख रहे हैं, इसीलिए आए थे। और अभी उन लोगों की भी चाय वगैरह हो गई है, पी चुके हैं और फिर चले गए हैं चलाने के लिए। और यहाँ मैं फटाफट तैयारी कर रही हूँ ताकि हस्बैंड आ सकें, टाइम बहुत हो चुका है। तो ये देखिए गाइस, नाश्ता बिल्कुल रेडी है। तो चलो आप लोग भी आ जाओ हमारे साथ नाश्ता करने के लिए। तो हे एवरीवन, इनका हो चुका है नाश्ता और ये जा रहे हैं ऑफिस।
ये
और आप लोगों को मैं बता दूं कि आज है इनका बर्थडे, तो आप लोग भी विश कर देना। इनसे मैं ये कह रही हूँ कि ऑफिस मत जाओ, लेकिन नहीं, इनको ऑफिस जाना है। और पता नहीं अभी कब तक आएंगे, कब तक आओगे,
देखो समय मिलेगा तो दो तीन बजे तक।
कब समय मिलेगा? <laughs> दो तीन बजे तक मुझे नहीं लग रहा आप आओगे आप। तो बस गाइज ये जा रहे हैं ऑफिस, नाश्ता वगैरह हो गया है और मैं चली अब अपने काम में, यानी काम करने। <laughs> चलो तो बाय कर दो, बाय कर दो। <laughs> तो गाइज हस्बैंड अभी ऑफिस जा चुके हैं और मैं लग चुकी हूँ बस अपने काम में। सुबह के ये सारे काम तो करने ही करने होते हैं, इनसे तो कभी भी छुट्टी नहीं मिलती हमको। तो बस अभी साफ़ सफाई करने में लग चुकी हूँ। और ये दरी जो आप देख रहे हो ना, मैं यहाँ पे फर्श पे बिछा देती हूँ। तो बाबू क्या करती है, यहाँ पे अपने खिलौने डाल के और खेलती है, और जब वो खेल लेती है तो मैं उसे उठा के फिर रख देती हूँ। तो यहाँ पे रखने से ये होता है कि ज़मीन बहुत ठंडी होती है और अगर बच्चा नीचे बैठे तो उसको सर्दी जुकाम हो जाता है। तो इस वजह से जहाँ भी बैठती है ना, वहाँ पे या तो मैं चटाई डाल देती हूँ या तो ये दरी डाल देती हूँ, ताकि उसको ना खेलने में दिक्कत ना हो। और बेड पे खेलती है तो तो कोई नहीं, तब तो कोई दिक्कत ही नहीं होती है, लेकिन अगर वो नीचे बैठ जाती है ना तो दिक्कत लगती है। तो इसी तरह से मैं रोज़ ही बिछा देती हूँ। और अभी मैं झाड़ू पोछा करूँगी और उसके बाद किचन वगैरह साफ़ करूँगी। आज मैंने पहले किचन साफ़ नहीं किया है, तो बस अभी मेरी झाड़ू लग रही है। और जब ये सब काम हो जाएंगे तो मैं नहाऊंगी और उसके बाद मुझे मार्केट जाना है। आप लोग को जैसा कि मैंने बताया कि मेरे हस्बैंड का आज बर्थडे है, तो उनके लिए ना मैं केक लेने जाऊंगी। वैसे उन्होंने बोला है कि केक वगैरह मत लाना, लेकिन मुझे लगता है कि हमें ना छोटे छोटे पलों को ना खुश होके जीना चाहिए, तो इसीलिए मैं बस एक छोटा सा केक उनके लिए लाऊंगी। मैं कोई बड़ी पार्टी तो अरेंज नहीं कर सकती, लेकिन हाँ छोटा सा उनके लिए गिफ्ट और केक ला के उनको खुश ज़रूर कर सकती हूँ। क्योंकि लाइफ में ना आप छोटी छोटी खुशियों को मतलब इग्नोर करते हो और चाहते हो कि हमारी ज़िंदगी में बड़ी बड़ी खुशियाँ आएँ, तो गाइज ऐसा नहीं होता है। आप अगर अपने छोटे छोटे पलों को ही खुश होके जियोगे ना तो सच्ची बता रही हूँ ज़िंदगी बहुत अच्छी लगती है। लेकिन कितने लोग क्या करते हैं ना, वो ये सोचते हैं कि मेरी ज़िंदगी में तो खुशियाँ ही नहीं हैं, वो खुशियाँ कब आएंगी। और इस इंतज़ार में क्या होता है ना कि हम वो छोटी छोटी खुशियों को भी गंवा देते हैं जो हमारी ज़िंदगी में आती है। और फिर हम कहते हैं कि मैंने तो अपनी ज़िंदगी में कुछ भी ऐसा नहीं किया, कुछ भी ऐसी खुशी हमें नहीं मिली जिसे हम बहुत ही अच्छे से जी पाते। तो इस चक्कर में क्या होता है ना कि हम बहुत चीज़ें अपनी मिस कर जाते हैं। तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि ज़िंदगी बहुत छोटी है, इसको एंजॉय करके दीजिए। दुख भी अगर लाइफ में आता है ना तो उसको ना सहने की आपके अंदर क्षमता होनी चाहिए। मैं आप लोगों से बस यही कहूँगी, लाइफ में ना दुख और सुख दोनों होते हैं और इनको आपको ना मिल बांट के काटना होता है। अगर फैमिली आपके साथ है ना तो आप हर तरह के दुख और सुख को बहुत ही अच्छे तरीके से जी सकते हो। तो बस गाइस, छोटे छोटे पलों को अच्छा बनाइए और खुश रहिए। क्या चाहिए बताओ? दूध चाहिए? दूध खत्म हो गया है, दूध वाले अंकल आ नहीं रहे हैं, दूध वाले अंकल नहीं आ रहे हैं। और देखो बाबू के मेरे चोट लग गई है, दिखा दो सबको, दिखा दो, यहाँ पे चोट लग गई है, ये देखो चोट लग गई है। और आप लोग को पता है बाबू मेरी फ्रॉक पहनी है, ये कल रात को ही पहनी हुई थी। कल आई दौड़ी दौड़ी, मम्मी मुझे फ्रॉक पहना दो, मुझे घूमना है, यानी कि अपनी जो फ्रॉक है ना उसको घुमाना है। कौन घुमा रहा था बेटा? अनामिका दीदी। तो आपको भी पहनना था। और रात को जब सोने लगी ना तो बोली उतार दो मम्मा फ्रॉक गल रहा है, फिर उतार दिया। और सुबह उठते उठते इन्होंने फिर पहन लिया है ना। हाँ तो उड़ उड़ के दिखा दो जरा, उड़ के दिखा दो। <laughs> दूध पीना है बाबू को, दूध खत्म हो गया है तो अभी दूध तो है नहीं, क्या करें? पराठा खा लो। नहीं खाना है? हम्म नहीं खाना है? क्यों क्यों नहीं खाना है? गाइस खाना नहीं खाती हैं, केवल दूध पे जीना है इनको। तो गाइज अभी बज चुके हैं दो और मैं निकल पड़ी हूँ मार्केट के लिए। मैंने जैसा कि आप लोग को बताया था कि मुझे हस्बैंड के लिए केक लेने जाना है, तो बस उसी के लिए निकल पड़ी हूँ और साथ में भाई जा रहा है। और यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ केक के शॉप पे और मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि कौन सा मैं केक लूँ। तो चलिए देखती हूँ कि कौन सा केक हम और मेरे भाई दोनों लोग पसंद करते हैं और जो अच्छा लगेगा वो लेके और घर चले जाएंगे। चलिए मिलती हूँ मैं आप लोगों से। तो हे गाइज अभी मैं आ गई हूँ घर केक लेके और केक मैं दिखाऊंगी आप लोगों को शाम को, अभी नहीं दिखाऊंगी मैं कौन सा केक लेके आई। और अभी बस इंतज़ार है शाम का, शाम को जब हस्बैंड आएंगे तब फिर केक वगैरह कट करेंगे और देखते हैं खाना क्या बनेगा। जो बनेगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, अगर नहीं बनेगा बाहर जाएंगे तो फिर देखती हूँ, अगर शूट कर पाऊँगी तो शूट कर लूँगी। और आप लोगों को पता है बाल ना मेरे बहुत ज़्यादा उलझ गए हैं, मैं अगर बाहर बाइक से जाती हूँ ना तो बाल बहुत बिगड़ जाते हैं। तो अब देखो कितने उलझे हुए हैं, मतलब जब कंघी करो ना तो बहुत खिंचते हैं बाल। तो चलो मिलती हूँ मैं आप लोग को अब शाम को।
मम्मी हमें भी झूला खिला देना।
हाँ हाँ।
ये ये देख कितना बड़ा वाला केक निकल रहा है, ये कौन खाएगा, ये कौन खाएगा? बाबू के मुंह में लगा दो थोड़ा सा।
तुम्हारा बर्थडे है ना?
तो गाइज केक वगैरह कट हो चुका है और यहाँ पे अब मैं निकाल रही हूँ समोसे। मम्मी बहुत सारे समोसे लेके आई हैं, हम लोगों ने मना किया था लेकिन उनको भी शौक़ लग रहा था कि मैं कुछ लेके आऊँ, तो वो समोसे ले आई हैं, तो बस वही सर्व कर रही हूँ और साथ में ये है रसगुल्ले। तो चलो आप लोग भी आ जाओ हमारे साथ बर्थडे पार्टी इंजॉय करने के लिए। और अभी हम लोग बस समोसे खा रहे हैं और देखिए समोसे खाने के बाद अगर भूख लगेगी तो हम लोग चले जाएंगे बाहर खाना खाने के लिए, नहीं तो नहीं जाएंगे, फिर कुछ घर में बना लेंगे। और आप लोगों को ये ब्लॉग कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप जब लाइक करते हो ना तो बहुत अच्छा लगता है। ऐसा लगता है कि कुछ वीडियो में अच्छा है, अगर लाइक नहीं मिलता ना तो थोड़ा सा हम डीमोटिवेट होते हैं। पैसे तो नहीं मिलते हैं लेकिन ना मतलब लगता है कि शायद वीडियो में कोई मतलब अच्छी चीज़ नहीं है, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी के लिए मैं करती हूँ इस वीडियो को एंड और मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो अभी के लिए बाय बाय, खुश रहिए और सबको खुश रखिए। तो बाय बाय गाइस।